हाय फ्रेंड्स, मैं अमित जैन IT guruji में आपका स्वागत है। दोस्तों, अगर आपने youtube ओपन किया और ओपन करने के बाद आपने उसमें दो चार वीडियो देख लिए और वो हो सकता है कि आपने कुछ गलत वीडियो पे टच हो गया और वो ओपन हो गया हो और वो आप चाहते हो कि वो उसको आप remove कैसे करें, history में से जाके उसको remove कैसे करें कि ताकि किसी को पता ना चले कि आपने कौन-कौन सी वीडियो देखे हैं, या फिर उसकी टोटल history आप किस तरीके से आप delete करेंगे, ये सब कुछ आज इस वीडियो में होने वाला है। तो फिर चलते हैं। मैं इसमें youtube ओपन कर रहा हूँ। ये इस लाइब्रेरी पे टैप करेंगे अपन। मैंने ये लास्ट वीडियो देखा है, कंप्यूटर या लैपटॉप में कौन सी विंडोज़ हैं ये कैसे पता करेंगे। इसके अलावा आर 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 और ये बच्चों की वीडियोज़ हैं। अब मुझे ये फर्स्ट वाला वीडियो delete करना है, मतलब remove करना है, इसमें से history में से हटाना है। तो इसके लिए मैं क्या करूँगा, इसके लिए history के सामने ये व्यू ऑल का बटन दिया हुआ है, उस पर टैप करूँगा और टैप करने के बाद ये ओपन हो जाएगा। अगर यहाँ पे आपकी व्यू ऑल का बटन नहीं हो तो आपको ये your video जो लिखा हुआ है यहाँ पे आपको history का बटन मिलेगा, तो वहाँ history पे आप टैप करोगे तो भी ये विंडो ओपन हो जाएगी। तो मैं अभी व्यू ऑल पे टैप कर रहा हूँ और ये विंडो ओपन हो गई है। आप history के बटन पे टैप करोगे तो भी ओपन हो जाएगी, लेकिन वो नीचे की तरफ होना चाहिए, ठीक है। अब जैसे मुझे ये फर्स्ट वाला वीडियो remove करना है यहाँ से, तो ये थ्री डॉट पे टैप करूँगा मैं और यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है ऊपर ऊपर वाला remove फ्रॉम watch history, तो इस पे टैप करूँगा। Then ये remove हो चुका है इसके अंदर से। मैं चाहता हूँ कि ये आर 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 वाला वीडियो भी हटा दूँ, इस पर भी टैप किया मैंने, remove फ्रॉम watch history. इस तरीके से दोस्तों ये जो मैं चाहता हूँ जो वीडियो हटा सकता हूँ। मैं चाहता हूँ कि मैं ये वाला वीडियो हटा दूँ, तो इस पर टैप किया और remove the watch, ये वीडियो हट गया इसके अंदर से। इस तरीके से दोस्तों आप जो चाहते हो वो वीडियो हटा सकते हो। और सबसे बड़ी बात है, youtube आपको रिकमेंड करता है। अगर आपने जो वीडियो देखा है, जिस तरीके के वीडियो आप देखते हो उस तरीके की वीडियो ही रिकमेंड करता है। आपने अगर बच्चों की वीडियो देखना चालू कर दी है तो वो बच्चों की ही वीडियो आपको रिकमेंड करता रहेगा और आप उसमें टैप करते जाओगे तो उनकी वीडियो की संख्या बढ़ाता जाएगा, उनको रिकमेंडेशन बढ़ाता जाएगा उनकी। तो इस तरीके से youtube भी रिकमेंडेशन भेजता है। तो अगर आपको ये सारे वीडियो जैसे ये हैं, इन सारे वीडियो हटाने हैं तो ये ऊपर ही ऊपर थ्री डॉट जो दिए हुए हैं उस पर टैप करेंगे और history कंट्रोल में जाएंगे और यहाँ पे सबसे ऊपर दिया हुआ है clear watch history, इस पर टैप करेंगे। Then यहाँ पे दिया हुआ है clear watch history, इस पर टैप करेंगे और ये सारे वीडियो हट गए हैं। अब बैक जाएंगे, बैक, और ये history पूरी खाली हो चुकी है। देखो ये history पूरी खाली हो गई है। ये लाइब्रेरी में है अपन और इसमें व्यू, और व्यू के अंदर history पूरी खाली हो चुकी है। अब दोस्तों मैं एक ऑप्शन और अच्छा सा बताता हूँ आपको। इस पे history के अंदर व्यू पे क्लिक करेंगे और then यही ऊपर वाला थ्री डॉट पे टैप करेंगे, history कंट्रोल्स में जाएंगे। इसके अंदर दो ऑप्शन दिए हुए हैं, पोज watch history और pause search search history. Pause watch history का मतलब क्या होता है कि अगर मान लो आपने कोई वीडियो देखा तो वो देखा तो वो history के अंदर ऐड नहीं होगा अगर आप इसको इनेबल कर दोगे तो। जैसे मैंने इसको पोज पे क्लिक कर दिया तो ये इनेबल हो गया। अब इनेबल हो गया तो मैं अब जो भी वीडियो देखूंगा वो history के अंदर ऐड नहीं होगा। मैं इसके होम में चल जाता हूँ और मैंने ये पुष्पा वाला वीडियो देखा
Personal loan.
और ये मैंने इसको बंद कर दिया। मैंने ये बच्चों का वीडियो देखा और मैंने इसको बंद कर दिया। लेकिन अपन लाइब्रेरी में जाके अपन देखेंगे तो वो ऐड नहीं हुए। ये व्यू पे टैप करेंगे, यहाँ पे शो नहीं कर रहा। तो इसका मतलब है दोस्तों वो वहाँ पे शो ही नहीं करता। अब अपन history कंट्रोल में जाके और इसको वापस से टर्न ऑफ कर देंगे। और अब मैं आपको वीडियो चला के दिखाता हूँ। होम पे गया और ये वीडियो मैंने देखा और ये बैक किया, क्लोज किया और ये लाइब्रेरी में गए अपन और ये देखो इसके अंदर ये वीडियो आ गया history के अंदर। और दोस्तों व्यू ऑल पे जाएंगे अपन वापस थ्री डॉट पे, history कंट्रोल्स। अब मैं ये दूसरा जो ऑप्शन है उसका मतलब आपको समझाता हूँ। इसका मतलब है पोज Search History. जो भी आप सर्च करते हो वो Search History में दिखाई देता है youtube की, youtube की Search History में। तो आप चाहते हो कि वो जो आप सर्च कर रहे हो वो बाद में शो नहीं करे, तो आप इसको इनेबल कर सकते हो। देखो मैंने इसको कर दिया enable, then back back back. मैंने यहाँ पे सर्च किया ट्रिपल आर, full movie Hindi dub इस पर, ठीक है। अब इसके बाद मैं लाइब वापस लाइब्रेरी में गया, वापस मैं सर्च करा और मैं यहाँ पे ट्रिपल आर दिखाई नहीं दे रहा, नहीं दे रहा ना दोस्तों ट्रिपल आर। तो अपन बैक करेंगे और वही लाइब्रेरी में जाके view all three dot history control और इसके अंदर अपन को कर देंगे वापस इसको टर्न ऑन। ये इसको ऑफ कर दिया मैंने वापस। अब देखो मैं आपको सर्च करके बताता हूँ, ट्रिपल आर फुल मूवी, ठीक है, सर्च कर दिया। इसके बाद मैं वापस बैक गया, बैक करने के बाद वापस होम पे आ रहा हूँ मैं और यहाँ पे ये मैंने जो लास्ट सर्च किया था triple R full movie Hindi dub, ये यहाँ पे शो कर रहा है। इसका मतलब है दोस्तों जो भी आप सर्च करते हो वो यहाँ पे शो करता है। अगर आप चाहते हो कि वो यहाँ पे शो नहीं करे जो भी आप सर्च कर रहे हो, तो वो ऑप्शन को इनेबल कर देना आप। और आप चाहते हो कि आप जो वीडियो देखते हो वो history के अंदर नहीं जाए, तो उस फर्स्ट वाले ऑप्शन को आप इनेबल कर दो, तो वो चीज़ भी पॉसिबल है। तो दोस्तों है ना कमाल की ट्रिक। अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो, यूजफुल लगा हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों को शेयर कीजिए। अगर चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching.